मामले में एक नया अपडेट आया है सलमान के घर हुई फाइरिंग का नया CCTV फोटेज भी सामने आया है और CCTV फोटेज में फाइरिंग करते नजर आ रहे हैं शूटर गैलेक्सी अपार्टमेंट के पास से शूटरों ने फाइरिंग की है जेल में बंद बदमाशों से मुंबई ATS की पुष्टाज लगातार जारी है दोनों शूटर्स को गुजरात से मुंबई ले जाया जा रहा है तो फिलाल आपको बता दे गैलेक्सी अपार्टमेंट में रविबार सुभा तकरीबन पाँच बज़े दो बाइक सवार बदमाशों आते हैं और तीन राउंड फाइरिंग करके मौके से फराग हो जाते हैं पहले कुछ CCTV फोटेज सामने आये थे जिसके आधार पर इन बदमाशों की तलाश कर ली गई है और जो हम आपको दूसरी तस्वीर दिखा रहे हैं ये दोनू शूटर है शूटर एक शूटर दो हम आपको दिखा रहे हैं ये दोनू शूटर्स को फिलाल जो है वो गुजरात से गरफतार कर लिया गया है अब आगे इनसे पूश्टाज की जाएगी कि आखिर इनका कनेक्शन किस से है किसके कहने पर इनोंने गोलिया चलाई कहां से ने हत्यार सप्लाई किये गए और किसके कहने पर ये यहाँ पर पहुंचेते कहा के रहने वाले हैं और क्या इनका मकसद है क्या इससे पहले भी इनोंने कोई ऐसी वादात को अंजाम दिया है इनका पीछे का क्राइम रिकॉर्ड भी खंगाला जाएगा इन सभी पहलों पर अब आगे चर्चा की जाएगी लेकिन इस पूरे मामले में ये गिरफ्तारी का होना ये साफ तोर पर पुलिस के लिए एक बहुत बड़ा क्लू है तो सल्मान खान के घर हुए हमले पर बड़ा परदफास हुआ है मुंबई पुलिस सूत्रों के मताबिक इस हमले के पीछे का मकसद सल्मान खान को ढराना और फिल्म इंडरस्ट्री में देहशत पैदा करना है ताकि वसूली का कारोबार आसानी से मुंबई में जमा सके सूत्रों का ये भी दावा है कि इसलिए गैंग्स्टर अनमोल विष्टोई के नाम से सोचल मीजा पर जो पोस्ट जाली गई उसमें अंडरवल डॉन दाउद इबराहिम का जिक्र किया गया सूत्रों के मताविक दावद का नाम लिखने के पीछे की सबसे बड़ी वज़ा ये बताना था कि मुंबई में दावद की कोई हैसियत नहीं बची है और उसकी जगा लॉरेंस गैंग ने ले ली है गुनेगारों की तलाश लगातार ज़ारी है पॉरेंस टीम मौके पर है और लगातार तफ्तीश की जा रही है और ये कच्छ से दो आरोपी जो हैं वो गिरफतार कर रही हैं क्योंकि इसमें लॉरेंस गैंग का नाम शामिल है तो ऐसे में अब उनसे भी पूशताज की जाएगी इस गैंग के सभी लोगों से फिलाल जो है देखे पॉलिस की टीम वहाँ पर मौजूर है और वो जो है लगातार तफ्तीश करती हुई नजर आ रही है अब जो परिवार के लोग हैं वो जब वॉक पर निकले हैं तो तब भी पूलिस का पहरा लगातार जारी है और बकायदा वहाँ पर जो मीडिया है उसे भी शूट करना अलाओ नहीं किया जा रहा है सुरक्षा कारणों के चलते चलिए आगे बरते हैं एसोजी ने SI भरती परिक्षा 2021 में अपनी जगा डमी कैंडिडेट बैठा कर परिक्षा पास करने वाले चार और ट्रेनी SI को गरफतार किया है सभी ट्रेनी SI राजस्तान पुलिस अकादमी यानी RPA में ट्रेनिंग कर रहे थे और सभी को कोट में पेश्वी के बाद पाच दिन के रिमांच पर भेज दिया गया है तेके रिपाउट SI भरती परिक्षा में डमी कैंडिडेट का मामला SOG ने चार ओर ट्रेनी सब इंस्पेक्टर को किया गिरफतार डमी कैंडिडेट बैठा कर पास की SI परिक्षा रविवार को भले ही अवकाश था लेकिन SOG का मकसद साफ था SI भरती परिक्षा 2021 में डमी